Hello guys, welcome back to our youtube channel. आज है 8 अगस्त 2021 और 8 अगस्त 2021 से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे उनको भी हम लोग क्वेश्चंस के साथ साथ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश को एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर के रेट को मंजू ऋण को मंजूरी दिया है? तो किस देश को दिया है? पाकिस्तान को जो है दिया है। एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कर्ज में डूबे पाकिस्तान को कोरोना वायरस के टीके खरीदने में मदद करने के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को जो है मंजूरी दी है। दिसंबर 2020 में शुरू की गई एडीबी की 9 मिलियन अमेरिकी डॉलर की एशियन पैसिफिक वैक्सीन एक्सेस सुविधा के तहत जो है ऋण स्वीकृति किया गया था। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है यानी कि एडीबी उन्नीस दिसंबर 1966 को स्थापित एक क्षेत्रीय विकास बैंक है और इसका मुख्यालय जो है ओर्टिगास सेंटर फिलीपींस में जो है स्थित है। तो इतनी चीज़ें जो है इसके बारे में हम लोग को ध्यान में रखना है। और यहाँ रेट नहीं, यहाँ पे रेट होगा तो इस यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसे राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? तो किसे नामित किया गया है? रेखा शर्मा को जो है नामित किया गया है। महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय ने सूचना दी है कि रेखा शर्मा को अगले तीन वर्षों के कार्यकाल के लिए राष्ट्रीय महिला आयोग यानी एनसीडब्ल्यू की अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है। यह अगले तीन वर्षों यानी कि पैंसठ साल की उम्र तक जो भी पहले हो इस पद पर रहेंगी। एनसीडब्ल्यू क्या है? तो एनसीडब्ल्यू सरकार की एक संवैधानिक संस्था है जो महिलाओं को प्रभावित करने वाले सभी नवी नीतिगत मामलों पर सरकार को जो है सलाह देती है। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एचपी हस्तशिल्प निगम ने किसके साथ समझौता किया है? तो किसके साथ समझौता किया है? फ्लिपकार्ट के साथ जो है समझौता किया है। एचपी यानी हिमाचल प्रदेश राज्य हस्तशिल्प और हथकरघा निगम ने फ्लिपकार्ट के साथ जो है एक समझौते ज्ञापन पर जो है हस्ताक्षर किए हैं। यह जो है दुनिया भर के ग्राहकों को स्थानीय कारीगरों और शिल्पकारों द्वारा बनाए गए उत्पादों की ऑनलाइन बिक्री और प्रचार के लिए है। और समझौते ज्ञापन राज्य में हथकरघा और हस्तशिल्प से जुड़े बीस हजार से अधिक काम कारीगरों के लिए जो है एक ई कॉमर्स मंच प्रदान करेगा। तो इतनी चीज़ें जो है इसके बारे में हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रीय हरकर हस्तकरघा दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? सात अगस्त को जो है मनाया जाता है। हर वर्ष सात अगस्त को जो है राष्ट्रीय हथकरघा दिवस जो है मनाया जाता है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2015 में इस दिवस की जो है शुरुआत की गई थी। सात अगस्त 1905 को कलकत्ता टाउन हॉल में हुए विदेशी आंदोलन को मनाने के लिए तारीख का चयन किया गया था। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? घरेलू उत्पादों और उत्पादन कामकाज को पुनर्जीवित करना था। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को इसके बारे में ध्यान में रखना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय खिलाड़ी बने, तो कौन बने? नीरज चोपड़ा जो है बने।
और नीरज चोपड़ा ने जो है इतिहास रच दिया है। इन्होंने जेवलिन थ्रो में गोल्ड जीता है। इनका सर्वश्रेष्ठ थ्रो जो था 87.58 मीटर का है। और ओलंपिक की व्यक्तिगत स्पर्धा में भारत को तेरह साल बाद जो है दूसरा गोल्ड मिला है। बीजिंग ओलंपिक 2008 में पहली बार स्वर्ण पदक जीतने का कारनामा दिग्गज शूटर अभिनव बिंद्रा ने किया था। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को भारत में मंजूरी मिली है? तो किसे मिली है? जॉनसन को जो है मिली है। जॉनसन एंड जॉनसन की सिंगल खुराक वाली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन भारत सरकार द्वारा अनुमोदित होने वाली पांचवी वैक्सीन बन गई है। और भारत में कोविशील्ड, कोवैक्सीन, स्पुतनिक और जो है मॉडर्ना के बाद जो है मंजूरी पाने वाली यह पांचवी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन होगी। और biological E Johnson and Johnson के वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला नेटवर्क का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस बैंक ने स्वास्थ्य बचत खाता लॉन्च किया है? तो किसने लॉन्च किया है? सूर्योदय लघु वित्त बैंक ने जो है लॉन्च किया है। सूर्योदय लघु वित्त बैंक जो है यानी कि एस एस एफ बी ने सूर्योदय स्वास्थ्य और कल्याण बचत खाता लॉन्च किया है। यह ग्राहकों को अपनी संपत्ति बढ़ाने में मदद करेगा और कोविड नाइन्टीन महामारी के बीच उनके परिवार के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखेगा। और यह खाता आकर्षक ब्याज दर प्रदान करता है और चार लोगों के परिवार के लिए तीन प्रमुख लाभ पच्चीस लाख रुपए का टॉप अप स्वास्थ्य बीमा, वार्षिक स्वास्थ्य पैकेज आदि प्रदान करता है। तो इतनी चीज़ें जो हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में किस महिला के महिला हॉकी टीम के कोच के पद छोड़ने की घोषणा की है? तो किसने की है? सोजर्ड मारिजने ने जो है की है। सोजर्ड मारिजने महिला हॉकी टीम के कोच के रूप में जो है पद छोड़ देंगे। मारिजने ने कहा कि मौजूदा ओलंपिक में ग्रेट ब्रिटेन के खिलाफ कांस्य पदक मैच टीम के साथ उनका आखिरी काम था। डच कोच ने 2017 में पहली बार टीम की कमान संभाली थी। इन्हें भारतीय खेल प्राधिकरण यानी एसएआई द्वारा कोच के रूप में उनके कार्यकाल में विस्तार करने की जो है पेशकश की गई थी, लेकिन इन्होंने इस प्रस्ताव को जो है अस्वीकार कर दिया। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मेटी स्टार्टअप हब ने किसके साथ साझेदारी की है? तो किसके साथ साझेदारी की है? तो भारत जो है एक्सेलरेटर के साथ जो है साझेदारी की है। इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय यानी मेटी की एक पहल मेटी स्टार्टअप हब यानी एमएसएच ने इंडिया एक्सेलरेटर के साथ जो है हाथ मिलाया है। और यह सहयोग कॉन्सेप्ट वैलिडेशन के उत्पादन विकास और आगे के उद्यम यात्रा जैसे कि सर्वोत्तम प्रथाओं, फेडरेसिंग, बाजार में जाने, साझा ज्ञान साझा करने, तकनीकी जानकारी आदि जैसे पहलुओं पर जो है सहायता करके डीप टेक स्टार्टअप का समर्थन करेगा। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को इसके बारे में ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में T H D C I L के सी एम डी बने हैं, तो कौन बने हैं? आर के विश्नोई जो है बने हैं। आर के विश्नोई ने राज्य के स्वामित्व वाली T H D C I L के अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक के रूप में जो है पदभार ग्रहण किया है। T H D C India limited यानी T H D C I L एक बिजली क्षेत्र की प्रमुख कंपनी है और एन टी पी सी और यूपी सरकार के बीच एक संयुक्त उद्यम है। तो इतनी बातें जो है हम लोग को ध्यान में रखना है। अगर वीडियो आपको अच्छी और हेल्पफुल लगा करे तो आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करिए। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Thanks for watching this video. Thank you. Please subscribe and press the bell icon for more updates.